तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Akshat Exotic Birds में। और करीब डेढ़ महीने के बाद एक बार फिर आपके सामने हूँ। एक्चुअली समय काफ़ी कम मिल रहा है, इस कारण से बहुत जल्दी जल्दी वीडियोस नहीं आ रही हैं। और बात करेंगे ग्रीन चेक CONURE की आज के टॉपिक में। और काफ़ी लोगों के कमेंट्स भी आ रहे थे कि ग्रीन चेक CONURE की एवेरी काफ़ी लंबे टाइम से आपने बनाई हुई है, लेकिन उसकी कोई अपडेट नहीं आ रही है। तो मुझे लगा कि जब कुछ रिज़ल्ट आ जाएगा तभी मैं इनके बारे में कोई नई वीडियो अपलोड करूँगा। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे कि काफ़ी हेल्दी हैं और बहुत ही खुश हैं। और तीन पेयर जो हैं मेरे पास में पहले से थे, जैसा कि पुराने सब्सक्राइबर सब जानते हैं। और ये जो तीनों पेयर हैं उनमें से एक पेयर बहुत ही अच्छे से ब्रीड करने की स्थिति में भी आ गया था और उसी की अपडेट लेकर आज आपके सामने हूँ। और आज आप देखेंगे कि एक छोटा सा जो बेबी होता है पैरट का, ख़ासतौर से मैं जो इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ ग्रीन चेक CONURE का, वो धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप कैसे आगे बढ़ता है और धीरे धीरे कैसे बड़ा होता है, तो उसके बारे में बात करेंगे और काफ़ी सारी कुछ नई इन्फॉर्मेशन भी हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कि ये चार एग इनने ले किए हुए हैं और ये काफ़ी पुरानी क्लिप है, मैंने अपलोड नहीं की हुई थी। और ये चार एग जो हैं ये फर्स्ट टाइम ब्रीड हुई है ग्रीन चेक CONURE की Akshat Exotic Birds में। और मैंने तीन बॉक्स लगाए हुए थे और इन तीन बॉक्स में देखिए इस फीमेल ने चार एग जो हैं वो ले किए हुए हैं और ये फर्स्ट टाइम ब्रीडिंग है इनकी। और मुझे उम्मीद है कि इसमें से ज़रूर चिक्स निकलेंगे। और ये देखिए कुछ दिनों के बाद में इसमें ये दो चिक्स जो हैं वो मुझे बहुत दिखाई दिए हैं और दोनों चिक्स जो हैं वो काफ़ी हेल्दी थे। और ये दोनों चिक्स को मैं कभी-कभी बीच-बीच में आकर के चेक कर लेता था। फर्स्ट टाइम ब्रीड है तो थोड़ा सा मुझे डर भी था कि क्या पता ये अच्छे से केयर कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कोई भी पैरट अगर फर्स्ट टाइम ब्रीड करता है तो कोई ज़रूरी नहीं होता कि एग में बच्चे आएँ या बच्चे अगर एग में हैं तो बहुत अच्छे से हैच हो जाएं, अगर हैच हो जाएं तो वो उनको प्रॉपर पाल सकें। तो वैसा ही कुछ यहाँ पर भी हुआ कि ये जो दो चिक्स थे, इन दो चिक्स में से एक चिक्स की जो है वो डेथ हो गई और रीज़न ये था कि इन्होंने प्रॉपर फीड नहीं कराया। मैंने 48 घंटे तक चेक किया नहीं था। 48 घंटे बाद में मैंने जब घोंसले को चेक किया तो जा कर के देखा बॉक्स में एक जो बड़ा वाला चिक्स था वो मर चुका था। और अगले दिन मैंने दूसरे इस चिक्स को देखा तो इसको भी फिर मैंने फीड पर लिया, लेकिन मैं हमेशा बॉक्स पर ही रख देता था दो बार फीड करा के कि शायद ये फीड कराएं, लेकिन फाइनली उन्होंने फीड कराना एकदम बंद ही कर दिया। और फर्स्ट टाइम की ब्रीड में ये हो जाता है कि बर्ड्स जो है प्रॉपर अपने बच्चों को नहीं पाल पाते हैं या प्रॉपर फीड नहीं करा पाते हैं। तो फाइनली ये बिल्कुल मरने की स्थिति में था, तो इसे अब मैं ले आया हूँ नीचे। और चूँकि उस समय ठंड का सीज़न था, जनवरी महीने की बात है, ये जनवरी का वीडियो है। और ये देखिए आँख नहीं खुली थी तब मैं लेकर के आया था और अब ये थोड़ा सा बड़ा हो गया है तीन चार दिन में।
और चार पाँच दिन के बाद में, लाने के पाँच दिन के बाद में ही इसकी जो आइज़ है वो ओपन हो गई और ये थोड़ा थोड़ा सा खाने भी लगा। तो यहाँ आप ग्रीन चेक CONURE के एक छोटे से बेबी को दिनों दिन बड़ा होते हुए देखेंगे। तो आइए बात करते हैं कुछ हैंड फीडिंग के बारे में और इस birds को मैंने कैसे केयर की और कैसे इसको बड़ा किया। एक्चुअली मैं कभी भी बर्ड को हैंड फीड में लेने के पक्ष में नहीं होता हूँ। बहुत सारे बर्ड मेरे यहाँ हैच होते हैं पर मैं हैंड फीड में नहीं लेता, क्योंकि अगर इनके पेरेंट्स ही इन्हें पालें तो ये ज़्यादा अच्छे होते हैं। ये ज़रूर है कि वो हैंड टैम नहीं हो पाते हैं, बट कोई बात नहीं, बर्ड जो है बहुत ही अच्छा और हेल्दी होता है। और अब ये देखिए ये थोड़ा सा और बड़ा हो गया है और इसकी एज लगभग लगभग एक महीने की हो गई है। और ग्रीन चेक CONURE लगभग दो से सवा दो महीने में पूरा फुल साइज़ का हो जाता है और सेल्फ हो जाता है। तो अभी देखिए ये पच्चीस तीस दिनों में लगभग एक महीने का बर्ड है और इसकी आइज़ जो है वो ओपन हो गई हैं। तो आइए बात करते हैं इसके बारे में। तो अभी तक अगर आपने Akshat Exotic Birds चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ख़ास तौर से बेल आइकॉन में जाकर ऑल सेलेक्ट करके बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें ताकि हर वीडियो आपको समय से मिले। और अब देखिए पच्चीस दिन के बाद में ग्रीन चेक CONURE जो है वो इस तरीके से दिखाई देता है और नो डाउट बहुत ही कलरफुल बर्ड होता है और बहुत अच्छा कलर जो है निकल कर के आता है। और yellow sided green cheek conure है तो नो डाउट रेड कलर भी होगा, येलो भी होगा। और इसकी जो टेल होती है, जो पूंछ होती है, वो उसके फैदर जो होते हैं वो बहुत ही अच्छे कलर में आते हैं। तो अभी आप देखेंगे धीरे धीरे ये बड़ा हो रहा है और अब इसकी एज करीब करीब यहाँ पर देखिए पैंतीस दिन के आसपास का यहाँ पर हो गया है। और हैंड फीड कराने के टाइम में काफ़ी चैलेंजेस आए। मैं हमेशा ये बोलता हूँ कि कभी भी अगर आप कोई भी बर्ड को हैंड फीड पर उठाते हैं तो अपना दिमाग बिल्कुल भी ना लगाएं। मार्केट में या ऑनलाइन बहुत अच्छे हैंड फीडिंग फार्मूला जो है वो मिलते हैं, जो कि आप देखिए ये मैं इसको फीड करा रहा हूँ और ख़ुद से ये फीड कर रहा है, मतलब कोई ज़बरदस्ती ना करें। कई बार हम बर्ड को ले आते हैं तो हैंड फीडिंग फार्मूला नहीं है और हमने घर में नहीं है और हमने बर्ड को ले आए, फिर हमने हैंड फीडिंग फार्मूला ऑर्डर किया, चार दिन में वो कोरियर में आएगा, तब तक चार दिन में पता चला कि बर्ड जो है वो बीमार होकर के मर गया। ऐसा बहुत मैक्सिमम टाइम लोगों के साथ में होता है। तो कभी भी अगर आप हैंड फीड पे बर्ड को उठाते हैं तो पहले ये चेक कर लें कि आपके पास में हैंड फीडिंग से रिलेटेड सारी चीज़ें, सारे अपरेटस आपके पास में अवेलेबल हैं या नहीं हैं। प्रॉपर एक अच्छा हैंड फीडिंग फार्मूला किसी सर्टिफाई कंपनी का, मैं पेट्स लाइफ का भी यूज़ करता हूँ और तोया का भी यूज़ करता हूँ, बहुत सारे यूज़ करता हूँ। तो कोई भी आप उस हिसाब से कोई भी हैंड फीडिंग फार्मूला रखें। घर में कुछ लोग या तो चावल को उबाल करके पिलाते हैं या कि आ, कुछ लोग रोटी को भिगो करके रोटी को पिलाने की कोशिश करते हैं। तो ध्यान रखिएगा जो birds होता है ना वो इतने जल्दी जो है वो आ, जो फीड ले रहा था अपने पेरेंट्स से, अचानक से आप उसे हैंड फीड में उठा के और अपने टाइप का अपने मन का खाना आप खिलाएंगे, गारंटेड उसकी डेथ हो जाएगी, गारंटेड हो जाएगी उसकी डेथ। हमेशा ध्यान रखें हैंड फीडिंग फार्मूला से ही फीडिंग कराएं। और अब ये देखिए ये करीब करीब पैंतालीस दिन का हो गया है और थोड़ा थोड़ा से इसके फैदर भी जो है आने लगे हैं। इस बीच में ये एक बार बीमार भी हुआ, इसे लूज़ मोशन हुए और करीब छः सात दिन मुझे ऐसा लगा कि क्या पता ये बच पाएगा या नहीं बच पाएगा, पर काफ़ी अच्छे से केयर की। और विश्वास मानिए साठ वाट का जो बल्ब मैंने लगा करके रखा हुआ था, ठंड का समय था, सर्दियों का मौसम था, जनवरी और फरवरी में ये पल कर के बड़ा हुआ है। तो उस समय करीब तीन या चार बल्ब फ्यूज हो गए लगातार कंटिन्यू जलाने के कारण, क्योंकि मैं दिन में भी जलने देता था और रात में भी जलने देता था, ताकि टेम्परेचर जो है वो मेंटेन रहे। क्योंकि बर्ड्स को करीब ट्वेंटी एट से लेकर थर्टी फाइव तक के बीच का जो टेम्परेचर होता है चिक्स की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है। और ठंड के सीज़न में तो सेवन और एट डिग्री का टेम्परेचर होता है, तो ऐसे में बर्ड जो है वो सर्वाइव नहीं कर पाता छोटा बेबी। तो कंटिन्यू मैंने डेढ़ से दो महीने तक जो है वो बल्ब जला करके रखा, क्योंकि मेरे पास में ब्रूडर नहीं है और बहुत जल्द जो है Akshat Exotic Birds में बर्ड ब्रूडर भी आ जाएगा। तो कभी कोई बर्ड अगर बीमार होता है तो उसके लिए वो एक आईसीयू का काम करता है और बर्ड जो है वो बहुत जल्दी रिकवर करता है और बहुत ही जल्दी जो है ठीक हो जाता है। और यहाँ देखिए अब इसके फैदर काफ़ी आ चुके हैं और अब ये लगभग लगभग जो है ये डेढ़ महीने से ज़्यादा का हो गया है और ये करीब करीब पचास दिन का है। और अब देखिए बीच में ये थोड़ा सा बीमार भी हुआ था, तो नो डाउट इसका थोड़ा वेट लॉस तो हुआ, बट अब रिकवर कर गया है और काफ़ी अच्छा है। तो बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछ रहे थे कि ग्रीन चेक CONURE की एवेरी का क्या हुआ। तो तीन बर्ड मैं बताऊं, तीन पेयर जो है मैंने उस पर छोड़े हुए थे, उसमें एक पेयर ने ब्रीड की, फर्स्ट टाइम ब्रीड की, चार एग दिए, दो बच्चे निकले, उनमें से एक बच्चा जो है वो नहीं पाल पाए, उसकी डेथ हो गई। दूसरा मुझे हैंड फीड पर लेना पड़ा और वो बच्चा जो है अब आपके सामने है। तो मुझे लगा कि जब कोई रिज़ल्ट पर मैं पहुँच जाऊँ तभी मैं अपने व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स से बात करूँ, क्योंकि मोस्टली होता है कि अगर Birds Aviary में कोई बर्ड है, एग देता है या बच्चे देता है, तो तुरंत ही हम वीडियो बना करके अपलोड कर देते हैं अपने सब्सक्राइबर को जानकारी देने के लिए। बाद में पता चलता है कि वो बर्ड्स मर गया या कुछ हो गया, तो सब कुछ रिज़ल्ट ज़ीरो हो गया। बट रिज़ल्ट ज़ीरो नहीं होने दिया मैंने, और थोड़ा सा पिछले आठ दस साल से मैं बर्ड रख रहा हूँ, तो दस साल में अभी भी हालांकि मैं सीख ही रहा हूँ, मैं ये नहीं कहता कि मुझे बहुत नॉलेज है बर्ड का, पर हाँ कम से कम इतना नॉलेज हो गया है कि किसी छोटे मोटे बर्ड को मैं जो है अगर बीमार है तो उसको ठीक कर लेता हूँ या उसे हैंड फीड पे बड़ा कर लेता हूँ। रिज़ल्ट आज आपके सामने है। और यहाँ देखिए ये लगभग पूरे दो महीने का हो गया है। अगर ये अपने पेरेंट्स के पास में होता तो दो महीने में ये और बड़ा इसका साइज़ हो जाता और ये बहुत अच्छे से जो है वो आ, मतलब और हेल्दी होता है। ऐसा नहीं है, लेकिन मैंने बचा लिया, इस बात की खुशी है। और यहाँ देखिए ये बहुत ही मस्ती करने लगा है और बहुत ही ह्यूमन फ्रेंडली हो गया है। मतलब इसका ये जो बॉन्डिंग है वो बहुत ही अच्छी है, मतलब कभी काटेगा नहीं, बुलाने में एक बार में आ जाता है। और जैसा हम चाहते हैं कि हैंड टेम बर्ड जो है एक बार के बुलाने में हमारे पास में आ जाए, वो क्वालिटी वो प्रॉपर्टी इस बर्ड में जो है वो आ चुकी है। बहुत ठंड लग रही है और हम सो रहे हैं।
अब आंख बंद करके सो जाओ, बार बार आंख नहीं खोलो। हाँ, बार बार आंख नहीं खोलो। हाँ, आंख बंद कर लो, काटना नहीं। हाँ, नहीं, सो जाओ, सो जाओ। तो चूँकि सर्दियों के मौसम में पल कर के बड़ा हुआ है तो कभी-कभी मैं इसको बिस्तर पर या बेड पर या कोई छोटे से कपड़े से इसको ढक देता था, इसको लिटा देता था। तो ये धीरे-धीरे इसकी आदत में आ गया और अब ये देखिए ये खुद ही लेट जाता है और बहुत ही मस्ती करता है। यानी इस तरीके से आप इसको लिटा दें तो ये आधे घंटे एक घंटे तक यूँ ही लेटा रहता है। और ये देखिए यही आदत पड़ गई है और कभी इस तरीके से ये रेस्ट भी करता है। ख़ासतौर से केज में बाहर निकलने के लिए बहुत ही छटपटाता है। जैसे भी शाम को मैं ऑफिस से आता हूँ तुरंत केज खोलना पड़ता है और ये आकर के सीधे या तो कंधे में या सर पर बैठता है। बच्चों के साथ में बहुत ही मस्ती करता है, बहुत अच्छे से खेलता है और ये हंड्रेड परसेंट एक बहुत ही क्यूट और बहुत ही हैंड टेम बर्ड जो है वो बन चुका है। रात में सो जाने के बाद में अगर कोई अगर इसे टू टू बोल के आवाज़ दे दे तो ये बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है और बाहर आने की कोशिश करने लगता है। और एक देखिए ये ग्रीन चिक CONURE हंड्रेड परसेंट अपने पूरे साइज़ में आ गया है और अभी सपोर्ट फीड पर है। सपोर्ट फीड यानी थोड़ा थोड़ा सा फीड जो है अभी सुबह शाम मुझे करानी पड़ती है कि थोड़ा थोड़ा फीड ये खुद से लेने लगा है। तो अब जो है काफ़ी कलर भी इसका काफ़ी खिल कर के आ रहा है बाहर। और आने वाले टाइम में ये जो है और थोड़ा सा साइज़ इसका जब बड़ा होगा और जब ये फर्स्ट टाइम मॉल्टिंग में आएगा उसके बाद में बहुत अच्छे कलर जो है उसके निकल करके आएंगे। और अभी देखिए ये शाम को मेरे घर ऑफिस आने से जब मैं घर पहुंचता हूँ तो मुझे ऐसे केज से जब तक मैं बाहर नहीं निकालता तब तक ये बहुत ही घबराता रहता है। क्या कर रहा है?
खेल रहा है।
कम here, काटेगा काटेगा। हम्म, ये देखो, देखो नौटंकी देखो, ये देखो सिर छिपाएंगे, ये सिर छिप गया <laughs> छिप गया है, एक मिनट कुछ नहीं कर, छिप गया है। हाँ छिप गए, छिप जाओ, छिप जाओ, छिप जाओ। हाँ नहीं, नहीं आना है, यहीं बैठेगा, यहीं बैठना है, आना नहीं है। अरे बाप रे, गुस्सा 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 गुस्सा। अच्छा छिप जाओ, छिप जाओ, ऐसे छिप जाओ, ऐसे छिप जाओ। अरे बाप रे गुस्सा, ऐसे छिप जाओ, छिप गया, नहीं आना। हाँ हाँ छिप जाओ, छिप गया, ये छिप गया <laughs> ये छिप गया। हाँ आना, अरे गुस्सा, ये छिप गया <laughs> सिर अंदर, बाहर निकालो सिर, अरे गुस्सा। तो इस तरीके से जब अगर ये इसको किसी के पास में नहीं आना है तो ये इस तरीके से पंखे से अपना <laughs> सर जो है छपा छिपा लेता है और काटने की कोशिश करता है, लेकिन कभी काटता नहीं है और बहुत ही क्यूट है। वापस से आ गए हम एवेरी में और आप देखिए कि यहाँ पर मैं फिर से आपको दिखा रहा हूँ कि दो महीने का बर्ड वो तो हो गया और यहाँ सेकेंड टाइम फिर से दो नए बेबी जो हैं आ गए हैं। तो ये जो प्रोग्रेस है अब ये कंटिन्यू चलने वाली है और मुझे उम्मीद है कि इस बार ये अपने बच्चे बहुत अच्छे से पाल लेंगे और मुझे हैंड फीड पर नहीं लेना पड़ेगा। तो बस फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए बाय। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ख़ासतौर से बेल आइकॉन में जाकर ऑल सेलेक्ट करके बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें।